Hello guys, welcome to another video of stock market. Friends, GAIL India limited की ओर से जून क्वार्टर के फिनेंशियल रिजल्ट पेश हो चुका है। स्टैंडअलोन कंसोलिडेटेड दोनों रिजल्ट्स आउट हो चुके हैं। आज के इस वीडियो में एनालिसिस करेंगे। चलिए फ्रेंड्स वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो गाइस हम लोग पहले कंसोलिडेटेड फाइनेंशियल रिजल्ट कवर करेंगे। करोड़ में नंबर्स है। इनकम में थर्टी थ्री थाउजेंड करोड़ का, पिछले क्वार्टर में thirty three thousand eight hundred ten crore का और जून ट्वेंटी टू क्वार्टर में thirty eight thousand thirty three crore का इनकम था। Quarter on quarter year on year दोनों में बहुत बड़ी फॉल देखने को मिला है। एक्सपेंसेस thirty one thousand ninety five crore का, पिछले क्वार्टर में thirty three thousand four hundred forty six crore का और जून ट्वेंटी टू क्वार्टर में thirty four thousand one hundred thirty crore का एक्सपेंस हुआ था, जो कि quarter on quarter year on year के एक्सपेंसेस भी डाउन है, लेकिन यहाँ पे क्वार्टर ऑन क्वार्टर में एक्सपेंसेस बहुत ज़्यादा डाउन हुआ, इसके कारण प्रॉफिट्स में थोड़ा सा इंप्रूव हुआ है, जो कि ऑपरेटिंग प्रॉफिट है नाइनटीन हंड्रेड फाइव करोड़ का, पिछले क्वार्टर में थ्री हंड्रेड सिक्सटी फोर करोड़ का और जून ट्वेंटी टू क्वार्टर में three nine thirty nine hundred two crore का ऑपरेटिंग प्रॉफिट है। क्वार्टर ऑन क्वार्टर में तो बहुत ही स्ट्रॉन्ग ग्रोथ है, लेकिन ईयर ऑन ईयर में उतना ही ज़्यादा डाउन है, क्योंकि कंपनी का एक्सपेंसेस भी बहुत ज़्यादा हुआ है इनकम के अकॉर्डिंग, जबकि इनकम में गिरावट आई है। यहाँ पर क्या कंपनी के जो जॉइंट वेंचर्स है उसके साथ कंपनी को जो है इस पीरियड में प्रॉफिट हुआ है थ्री हंड्रेड सेवेंटी सिक्स करोड़ का, जिसके बाद यहाँ पे प्रॉफिट निकल के आया twenty two hundred eighty two crore का, पिछले क्वार्टर में सिक्स हंड्रेड एटी एट करोड़ का और जून ट्वेंटी टू क्वार्टर में फोर्टी टू हंड्रेड थर्टी करोड़ का ऑपरेटिंग प्रॉफिट है। क्वार्टर ऑन क्वार्टर में ग्रोथ है, ईयर ऑन ईयर में डाउन है। Net profit eleven hundred seventy two sorry seventeen hundred ninety two point nine crore का, पिछले क्वार्टर में सिक्स हंड्रेड फोर्टी टू करोड़ का और जून ट्वेंटी टू क्वार्टर में थर्टी टू हंड्रेड फिफ्टी करोड़ का नेट प्रॉफिट है। क्वार्टर ऑन क्वार्टर में तेजी है, ईयर ऑन ईयर में डाउन देखने को मिल रहा है। E P S two point seven three rupees का क्वार्टर ऑन क्वार्टर में ग्रोथ है, ईयर ऑन ईयर में डाउन देखने को मिल रहा है। तो गाइस कंपनी का जो रिजल्ट है कंसोलिडेटेड बेसिस पर एवरेज है, क्योंकि इनकम तो लगातार गिरावट आ रही है, लेकिन प्रॉफिट भी ईयर ऑन ईयर में गिरावट आया है। सेगमेंट वाइज रेवेन्यू की बात करें तो कंपनी जो रेवेन्यू जनरेट कर रहा है ना, इसमें गाइज ये ट्रांसमिशन सर्विसेज जिसमें नेचुरल गैस और एलपीजी है, नेचुरल गैस मार्केटिंग कर रही है, petrochemicals, LPG and liquid hydrocarbon, city gas, other segment unallocated, इन सभी से रेवेन्यू जनरेट कर रहा है, जो कि इसमें बहुत ज़्यादा फॉल देखने को मिल रहा है। अगर हम इसके स्टैंड अलोन फिनेंशियल रिजल्ट को कवर करें तो नंबर जो है करोड़ में है। इनकम में thirty two thousand four hundred ninety five crore का, पिछले क्वार्टर में thirty three thousand eight hundred seventy five crore का और जून ट्वेंटी टू क्वार्टर में thirty seven thousand seven hundred fifty one point nine crore का इनकम था। Quarter on quarter year on year दोनों में फॉल देखने को मिल रहा है। एक्सपेंसेस thirty thousand six hundred six crore का, पिछले क्वार्टर में thirty three thousand two hundred eighty four crore का और जून ट्वेंटी टू क्वार्टर में thirty three thousand four eight hundred fifty seven crore का एक्सपेंस हुआ था। Quarter on quarter year on year के एक्सपेंसेस भी यहाँ पे देखिए तो क्वार्टर ऑन क्वार्टर बहुत ज़्यादा डाउन है, लेकिन ईयर ऑन ईयर में उतना ही ज़्यादा इंक्रीज किया है। इसके बाद ऑपरेटिंग प्रॉफिट है eighteen hundred eighty eight point seven crore का, पिछले क्वार्टर में five hundred ninety point eight crore का और जून ट्वेंटी टू क्वार्टर में थर्टी एट हंड्रेड नाइन्टी फोर करोड़ का नेट ऑपरेटिंग प्रॉफिट है। क्वार्टर ऑन क्वार्टर में तो तेजी है, लेकिन ईयर ऑन ईयर में डाउन देखने को मिल रहा है।
नेट प्रॉफिट 1412 करोड़ का, पिछले क्वार्टर में 603 करोड़ का और जून 22 क्वार्टर में 2915 करोड़ का नेट प्रॉफिट है। क्वार्टर ऑन क्वार्टर में बहुत ही स्ट्रॉन्ग ग्रोथ है, लेकिन ईयर ऑन ईयर में उतना ही ज़्यादा डाउन देखने को मिल रहा है। E P S two point one five rupees का क्वार्टर ऑन क्वार्टर में ग्रोथ है, ईयर ऑन ईयर में डाउन देखने को मिला है। तो ओवरऑल गाइस कंपनी यहाँ पे एवरेज रिजल्ट पेश किया, क्योंकि कंपनी का इनकम लगातार गिरावट आ रही है quarter on quarter year on year में, लेकिन प्रॉफिट जो है क्वार्टर ऑन क्वार्टर में तेजी है क्योंकि एक्सपेंसेस बहुत ही कम हो, लेकिन ईयर ऑन ईयर में एक्सपेंसेस भी डाउन देखने को मिला है, इसलिए एवरेज रिजल्ट पेश किया। तो हम लोग जो है वीडियो कहीं पर एंड करते हैं। अगर कोई डाउट है कमेंट बॉक्स में पूछे। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, टिल then bye bye.